हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? होप कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। आज मैं अपने नए सब्जेक्ट को स्टार्ट करने जाए जिसका नाम है करेंसी एंड बैंकिंग। एंड हो सकता है कि आपने इसका नाम सुना हो मनी एंड बैंकिंग। दोनों ही सब्जेक्ट सेम है, बस नाम का अंतर है, ठीक है। अब दोस्तों currency banking बोलो चाहे मनी एंड बैंकिंग बोलो, ये वीडियो आपके सबसे पहले तो C U T P G M Com entrance में काम आने वाला है, जो कि आपका एनटीए कंडक्ट करवाता है एंड पूरा का पूरा सिलेबस उसी के हिसाब से डिजाइन किया गया है। या फिर अगर आप लोग किसी यूनिवर्सिटी के सेमेस्टर एग्जाम में हो, एनुअल एग्जाम में हो, तो आपको वहां पे भी ये काम आएगा। आपका एग्जाम चाहे सब्जेक्टिव फॉर्म में हो चाहे ऑब्जेक्टिव फॉर्म में हो। इसके अलावा अगर कोई और एंट्रेंस एग्जाम देते हो या फिर आप नेट जेआरएफ का एग्जाम देते हो, वहां पे भी आपको ये वीडियो इक्विवेलेंट काम आने वाला है। तो एक ही वीडियो बहुत जगह पे काम आएगा, तो ध्यान से देखना। एंड आपके बहुत सारे टॉपिक यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। अभी मैं आपको सिलेबस भी दिखाऊंगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आते हैं हम नीचे, ठीक है। ये नोट्स पूरा का पूरा मैंने खुद बनाया है आप लोगों के लिए एंड बहुत ही सिंपल लैंग्वेज के अंदर, ठीक है। एंड सारे टॉपिक्स को कवर करते हुए यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मेरे बारे में BCom, MCom, MBA, BEd, gold medal दोस्तों मेरा है, CS final, NET JRF two times and दोस्तों मैनेजमेंट के अंदर नेट भी है। एंड इस बार दोस्तों मैं इकोनॉमिक्स से भी नेट दूंगा, ठीक है, एंड एमएड परसुइंग, ओके। तो ये है मेरी क्वालिफिकेशन, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे ये किताब मेरी खुद की है एंड यहाँ पे आपका है ये सिलेबस। ये सिलेबस पूरा C U T P G M Com entrance के हिसाब से है, तो आप लोग अपने हिसाब से टॉपिक को यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। एंड दोस्तों अपना पहला टॉपिक है unit one, unit two, unit third and unit four, ठीक है। अब दोस्तों मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है, पहला है यूनिट वन, जिसमें हम लोगों को मनी के बारे में पढ़ना है, ठीक है। चलो आ जाते हैं यहाँ पे, ये है यूनिट वन, ठीक है। आपको जो भी नोट्स यहाँ मिलेगा दोस्तों एकदम सीक्वेंसिंग मिलेगा, कोई चीज ऊपर नीचे आपको नहीं मिलेगी, सब कुछ एकदम सीक्वेंसिंग के अंदर होगा, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा हम लोग हाईलाइट कर लेते हैं जिससे आपको अच्छे से दिखाई दे, ठीक है, ओके। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए आपका जो यूनिट है वो है, अ, मनी, यूनिट नंबर वन, ठीक है। अब दोस्तों मनी क्या होता है, ठीक है। अब मनी से पहले आता है बार्टर सिस्टम। बार्टर सिस्टम क्या होता है, जब कमोडिटी को कमोडिटी से एक्सचेंज किया जाता था, जब मनी नहीं था तो मनी के पहले क्या था, बार्टर सिस्टम था। बार्टर सिस्टम में क्या था कि भैया कमोडिटी को कमोडिटी से एक्सचेंज, सामान को सामान से एक्सचेंज किया जाता था। बार्टर सिस्टम की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मनी आया। मनी क्या होता है, पैसा, ठीक है। हर वो चीज को मनी कहा जा सकता है जिसको हम आसानी से एक्सेप्ट कर लेते हैं, ठीक है। अब मनी की मीनिंग क्या होती है समझते हैं यहाँ पे, मीनिंग ऑफ मनी, ठीक है, ध्यान से समझना। अब दोस्तों मनी इज एनीथिंग, मनी किसी भी चीज को कहा जा सकता है that is generally accepted as a medium of exchange, यानी वो चीज जिसको हम इस्तेमाल करते हैं किसी भी सामान को एक्सचेंज करने के लिए। अब बात को समझो, एक्सचेंज का मतलब होता है सेल एंड परचेज, ठीक है। अब मान लो कि मुझे ये क्या बोलते हैं, रिमोट परचेज करना है, ठीक है। मैंने इसको परचेज करने के लिए सौ रुपये दिया, ठीक है। तो जो जिस भी चीज़ से मैं सामान को परचेज कर सकता हूं उसको मैं मनी बोल सकता हूं। अब आपके पास में भारत सरकार ने आपको नोट दिया हुआ है तो उसको आप मनी बोलते हो। कल को भारत सरकार बोल दे कि ये मनी है तो आप इसको मनी मानने लगोगे, यानी जिसको भी भारत सरकार कह दे कि ये पैसा है आप उसको पैसा मानने लगोगे।
एंड जो लोग आसानी से एक्सेप्ट करने को तैयार हो जाएं एंड जिसकी मदद से आप सामान को एक्सचेंज कर सकते हो। यानी हर वो चीज़ मनी कहला सकती है जिसके अंदर पावर है, जिससे हम किसी भी सामान को एक्सचेंज, खरीद या बेच सकते हैं। तो money is anything which is generally acceptable, जो यानी कि जो लोग आसानी से एक्सेप्ट कर लेते हैं, किसी को पैसा देते हो लोग आसानी से क्या कर लेते हैं, उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं, ठीक है। एंड मीन्स ऑफ एक्सचेंज, यानी उससे सामान को एक्सचेंज कर सकते हैं। And at the same time, same time पे एक्ट एज अ मेजर, यानी किसी भी चीज़ की वैल्यू को नाप सकते हैं। ये पेन कितने का है, 500 का है। ये भैया मोबाइल कितने का है, 10,000 का है। तो यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, मनी वो चीज़ है जिसे हम लोग आसानी से उसको एक्सेप्ट करते हैं, उसको मीन्स ऑफ एक्सचेंज यानी कि एक्सचेंज करने के यूज करते हैं, जिसे किसी भी चीज़ की वैल्यू को नाप सकते हैं एंड वैल्यू को स्टोर करके रख सकते हैं। स्टोर करके रखने का मतलब होता है कि जब हमको जो सामान चाहिए उसको तब परचेस करेंगे। इससे हमारे पास में जब पैसा है तो सामान को खरीदने की ताकत हमारे हाथ में है, ठीक है। अब दोस्तों money is anything easy accepted as a medium of exchange. Money वो हर चीज को कहा गया है जिसकी मदद से हम सामान को एक्सचेंज कर सकते हैं, मीडियम ऑफ एक्सचेंज, सामान को एक्सचेंज खरीदने बेचने का माध्यम को कहा गया है मनी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे अगर डेफिनेशन ऑफ मनी की बात की जाए, जो मनी शब्द है वो डिराइव्ड हुआ है लैटिन वर्ड से मोनेटा। कहाँ से हुआ है? मोनेटा, जिसका मतलब है which means the surname of Roman god, यानी भैया रोम के जो रोमन के जो गॉड थे, ठीक है, जिनका नाम था जूनो, ठीक है, इन होस्ट टेम्पल, जिनके मंदिर के अंदर money was coined at Rome, money की इजाद किया गया था। यानी मनी नाम का जो शब्द है वो लैटिन से आया हुआ है, जिसका मतलब है मोनेटा, जो कि भैया surname of the Roman god, भैया जूनो, जो भैया जो वहाँ के गॉड थे जूनो, उनके सरनेम से बनाया गया है, ठीक है। वहीं पे उन-, उनके मंदिर में इसको क्वांटिटी ढूंढा गया था, इस नाम की इजाद वहीं पे हुआ था, ठीक है। तो इसको ध्यान रखना, एग्जाम में पूछ सकता है आपके। अब पढ़ने जाए मनी की कैरेक्टरिस्टिक्स, मनी की विशेषताओं के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है, कि मनी के क्या-क्या फीचर्स होते हैं, जो भी मैं बताऊंगा बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना। पहला मनी का फीचर है ड्यूरेबिलिटी। क्या फीचर है? कि मनी ड्यूरेबल होना चाहिए। ड्यूरेबल का मतलब होता है कि लंबे समय तक चले, खराब ना हो जाए, ठीक है। Money must have a durability, should be, जिसको स्टोर किया जा सके, रखा जा सके। अब आप नोट को जेब में रखे हो वो फट नहीं जाएगा ना, स्टोर किया जा सकता है। एंड not lost इस वैल्यू, उसकी वैल्यू कम नहीं होनी चाहिए। मनी वो होता है जिसकी वैल्यू कम नहीं होनी चाहिए, ठीक है, over a period of time. Example gold, silver, alloy, brass etcetera are the best material which can be use as a money. अब सिक्का किसका बना होता है, देख लो आप लोग, उसकी वैल्यू घटती बढ़ती नहीं है। यानी कि ये सब बहुत अच्छे सोर्स माने गए मनी को बनाने के लिए। यानी जो भी मनी होना चाहिए वो ड्यूरेबल होना चाहिए, लंबे समय तक चलने वाला होना चाहिए, जिसकी वैल्यू घटनी नहीं चाहिए, ठीक है। अब दोस्तों कंसाइनेबिलिटी, ठीक है, इसका क्या मतलब होता है? The material use in a coin should be easy recognise by everyone. Money ऐसा होना चाहिए जिसको देखते ही लोग तुरंत पहचान जाए। अगर किसी को नकली नोट थमाओगे ना, वो उसका कागज से पहचान जाएगा कि वो असली है कि नकली है। सिक्का किसी को अगर नकली दोगे तो वो तुरंत पहचान जाएगा। तो यानी मनी ऐसा होना चाहिए जो कि आसानी से लोग पहचान सके, रिकॉग्नाइज देखते ही कि हाँ ये तो भैया मनी है, ठीक है।
It must be different design sizes and go for good quality, यानी मनी जो भी होना चाहिए, आप देख रहे हो एक का सिक्का है तो जितना भी आप एक का सिक्का देखोगे सब सेम साइज का होगा, सेम ग्राम का होगा, कोई भी डिफरेंस नहीं होगा किसी भी सिक्के के अंदर, यानी कि सेम होमोजीनियस होना चाहिए, एकदम same to same, and quality में कमी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। फिर दोस्तों डिविजिबिलिटी, मनी भैया छोटे छोटे पार्ट्स के अंदर डिवाइड होता है, जैसे 2000 की नोट है, 500 की नोट है, 200 की नोट है, 100 की नोट है, 50 की नोट है, 20 की नोट है, 10 की नोट है। कहने का क्या मतलब है दोस्तों, जो मनी होता है उसको आसानी से डिवाइड किया जा सकता है छोटे छोटे पार्ट्स के अंदर, ठीक है। ये नहीं कि उसको फाड़ दोगे, ये मत समझना कि उसको फाड़ दिया जाएगा। तो the money should be capable of divided into smaller parts, ठीक है। मनी वो होना चाहिए जिसको छोटे छोटे पार्ट्स में बांटा जा सके। Gold and silver possesses such quality, gold and silver के अंदर ये क्वालिटी होती है, सोने के छोटे छोटे सिक्के बना। देखो एक बात समझियो, जब भी हम लोग मनी पढ़ेंगे तो आपको ये ना पुराने समय के हिसाब से पढ़ाएगा, पुराने जमाने के हिसाब से। आज का 2000 का नोट के बारे में नहीं बताएगा, ये समझाएगा आपको पुराने पुराने एग्जाम्पल ये के, गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया, ये सब एग्जाम्पल आप यहाँ पे देख भी सकते हो। तो ये क्या है कि गोल्ड एंड आपका सिल्वर ये क्वालिटी को रखते हैं, जिससे आप उसको छोटे छोटे पार्ट्स के अंदर, सोने का सिक्का हो गया, सोने का ईंट हो गया, ठीक है, ओके। फिर जनरल एक्सेप्टेबिलिटी, यानी मनी वो होता है जिसको लोग आसानी से एक्सेप्ट कर लेते हैं। अगर जो चीज लोग एक्सेप्ट ही ना करें उसको मनी माना ही नहीं जाएगा, ठीक है। तो money should be of such type which should be acceptable by everyone, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है। Gold and silver are considered good money, इसको अच्छा मनी माना गया है material because they have their alternate uses, इनके बहुत सारे यूज भी होते हैं। फिर क्या गए अपना गहना बना लो, ठीक है। And are generally accepted by the everyone. Paper money are also accepted when they have issued by the central bank, यानी कागज के नोट भी एक्सेप्ट किए जाते हैं अगर उसको सेंट्रल बैंक ने इशू किया है आपके देश ने। इंडिया का सेंट्रल बैंक कौन है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। तो भैया आरबीआई के सबसे पहले गवर्नर कौन थे? इंडियन। अगर आपको पता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, ठीक है। अब दोस्तों आता है पोर्टेबिलिटी। पोर्टेबिलिटी का क्या मतलब होता है? Easy carried and transferred from one place to another. देखो मैंने जो पॉइंट लिखा है उसका मैंने शॉर्टकट यहाँ पे लिख दिया है, तो आपको दिक्कत ना हो जिससे। पोर्टेबिलिटी का मतलब होता है मनी ऐसा होना चाहिए जिसको आसानी से हम अपने पास में रख सकें। आप सोचो सोने का अगर हम सिक्का बनाएं तो कितना सोने का सिक्का जेब में भरोगे, जेब भारी हो जाएगा ना। आज के टाइम पे देखो मनी कितना हल्का है, जेब के अंदर आप 2 लाख 5 लाख लेके घूम सकते हो, किसी को पता भी नहीं चलेगा। तो मनी ऐसा होना चाहिए जो कि आसानी से ट्रांसफर हो सके यहाँ से वहां पे। एंड पुराने समय में लोग घर नहीं खरीद पाते थे क्योंकि उनको सोना चांदी लेके जाना होता था, रास्ते में चोर डकैत चोरी कर लेते थे, क्योंकि मनी के पोर्टेबिलिटी की बहुत दिक्कत होती थी, क्योंकि उसको ये कि जाने में चोरी का खतरा बहुत ज्यादा होता था। बट आज के टाइम पे वो खतरा नहीं है क्योंकि मनी पोर्टेबल हो चुका है एंड आसानी से उसको कैरी कर सकते हैं, यहाँ से वहां लेके जा सकते हैं, ठीक है, ओके। पेपर मनी इसके लिए अच्छा माना गया है, क्या माना गया? अच्छा माना गया है। फिर दोस्तों आता है होमोजिनिटी, यानी कि जो भी मटेरियल मनी में यूज किया गया हो वो सेम क्वालिटी का होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि दूसरे पेपर से दूसरा मनी बना दिया गया एंड दूसरे पेपर से दूसरा।
यानी जो भी क्वालिटी का सामान यूज किया जाए मनी को बनाने में वो अच्छा होना चाहिए, सेम टू सेम होना चाहिए, ठीक है, उसमें चेंजेस नहीं होनी चाहिए, पुअर क्वालिटी का नहीं होना चाहिए, जिससे होगा क्या, मनी होमोजीनियस बनेगा, एक जैसा बनेगा। कैसा बनेगा, एक जैसा बनेगा। ओके, ये हो गया। एंड दोस्तों ठीक है, एंड स्टेबिलिटी का मतलब होता है money should be stable in value, उसकी जो वैल्यू होगी वो घटनी नहीं चाहिए। अगर आपके पास में सौ रुपए का नोट है तो आपको सौ रुपए का सामान मिलेगा, कोई ये नहीं कहेगा कि सौ का नोट है आपको हम नब्बे का सामान देंगे, ऐसा नहीं होगा। उसकी वैल्यू स्टेबल रहती है, महंगाई आए चाहे जाए, मनी की वैल्यू स्टेबल रहती है। ओके, ये हो गया। अब दोस्तों इसको पढ़ते हैं थोड़ा सा, because it serve as a measure, क्योंकि मनी का इस्तेमाल करते हैं किसी भी सामान की वैल्यू को नापने के लिए। भैया मनी का यूज क्यों करते हैं? किसी भी सामान की वैल्यू को नापने के लिए। Gold and silver possesses such quality, gold and silver के अंदर ये क्वालिटी होती है, they act as a store of value, इसलिए हम गोल्ड और सिल्वर के अंदर किसी भी सामान की वैल्यू को स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। बट गवर्नमेंट प्रीफर, गवर्नमेंट चाहती है कि लोग पेपर मनी इस्तेमाल करें on account of its cheapness, क्योंकि वो सस्ता होता है, ईजी होता है। अब देखो सोना चांदी लेके घूमोगे तो आपको लोग मार के पीट के छीन लेंगे, ठीक है। अब पेपर मनी वो भी छीन लेंगे, बट सोने चांदी में क्या है, उसको छीनेंगे, पिघला देंगे और कुछ और करके बेच देंगे। पहले क्या होने लगा था ना, लोग सोने चांदी के सिक्कों को यूज करते थे। अब हो क्या गया कि सोने चांदी की वैल्यू इतनी बढ़ गई कि लोग सोने के सिक्के को पिघला के सोना बना के बेचने लगे, उसके सोने के सिक्के से ज्यादा वैल्यू सोने की हो गई थी। तो ऐसा ना हो, इसलिए पेपर मनी एंड बाकी मनी आई थी, ठीक है। ये हो गया आपका currency having stability in treated as a good money. अगर कोई कंट्री के अंदर जो मनी है उसकी वैल्यू स्टेबल है तो उसको गुड मनी माना गया है, ठीक है। ये हो गया। अब दोस्तों यहाँ पे कुछ डेफिनेशन है, एग्जाम में पूछता है कि ये डेफिनेशन किसने दिया है। Money is what money does, ये डेफिनेशन किसने दी है। अगर आपके एग्जाम में ऑप्शन आता है तो सबसे पहले ऑप्शन को टिक करोगे हार्टी वेदर, ठीक है। अगर एग्जाम में दो ऑप्शन है, यानी कि चार ऑप्शन दिया होगा जिनमें से ये भी दिया और ये भी दिया है, तो सबसे पहले आप टिक करोगे हार्टी वेदर को। अगर मान लियो हार्टी वेदर ऑप्शन नहीं दिया हुआ है तब आप टिक करोगे वॉकर को, ठीक है। ओके, समझ गए बात को। यानी कि पहला जो प्रेफरेंस दोगे वो दोगे हार्टी वेदर को, अगर ये ऑप्शन में नहीं दिया होगा तो दो दोगे आप वॉकर को, दोनों ऑप्शन में दिया होगा तो हार्टी वेदर टिक करना, हार्टी वेदर नहीं होगा तो वॉकर टिक करना, ध्यान रखना, आप गलती मत करना, ठीक है। अब money is a commodity which is used to denote anything which is widely accepted in a payment for goods और in discharge for other business obligation. इसको दिया है रॉबर्टसन ने, किसने दिया बस आपसे एग्जाम में पूछ सकता है, ठीक है। फिर आइडियल डेफिनेशन, यानी कि जो एक अच्छी डेफिनेशन मानी गई है, money is anything that is generally acceptable, ठीक है, मींस ऑफ एक्सचेंज, ठीक है, and same time measure and store of value, ठीक है। इसको दिया है क्राउथर ने, किसको, किसने दिया है, तो मनी की आइडियल डेफिनेशन क्राउथर ने दिया हुआ है, ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। Anything which is widely accepted in payment of for goods और in discharge of other kind of business obligation is called D H Robertson ने इसको दिया हुआ है। One thing that possess general acceptability Seligman ने दिया हुआ है। The essence of money is that can be pass from one hand to Hand to hand in act one act of the circulation to another, इसको जी डी एच कोई ने दिया हुआ है, ठीक है। तो ये आपके सामने है, मैंने आपको बता दिया। अब दोस्तों और भी डेफिनेशंस है, ठीक है। तो भैया अगर एग्जाम में पूछता है कि मनी की डिस्क्रिप्टिव डेफिनेशन किसने दी है या फिर फंक्शनल डेफिनेशन, यानी कि मनी के Functions को बताते हुए डेफिनेशन किसने दिया है, यानी मनी की विशेषताओं को, Functions को बताते हुए जो डेफिनेशन दिया गया है वो तीनों को ने दिया हुआ है, ठीक है। हार्टी वेदर, कोयबॉर्न एंड थॉमस, ठीक है। ध्यान रखना कि मनी के Functions के हिसाब से जो डेफिनेशन दिया है वो इन लोगों ने दिया हुआ है। फिर दोस्तों मनी की कानूनी डेफिनेशन किसने दी है, लीगल डेफिनेशन, ये दिया हुआ है नैप ने। किसने दिया है? नैप, के एन डबल ए पी, ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। ऐसा नोट्स आपको कहीं नहीं मिलेगा जहां पे आपको इतना डिटेल में चीजें बताई जाएंगी। फिर मनी की कॉमन एक्सेप्टेबिलिटी के हिसाब से डेफिनेशन किसने दिया हुआ है? सेलिगमैन, कोटे और कीन्स, ठीक है। इनका पूरा नाम है J M Keynes, John Maynard Keynes, आपने नाम सुना होगा, ठीक है। अब दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये जो आपका दिया गया है, money is a pivot around which whole economic science cluster. बहुत बार एग्जाम में ये पूछा है, बहुत बार एग्जाम के अंदर ये पूछा भैया ये डेफिनेशन किसने दी है, इसको दिया है माइसर ने, इनका पूरा नाम है अल्फ्रेड माइसर, ठीक है। इसको ध्यान रखना, बहुत बार ये पूछा गया है, बहुत बार, ठीक है। The importance of money essentially from its being link between present and future, बहुत बार पूछा गया है। जे एम कीन्स इनका पूरा नाम था, ठीक है, ओके, ये भी पूछा गया है, ध्यान रखना। Money is a good servant but a bad master, ठीक है, यहाँ पे बैड नहीं होगा, बैड मास्टर होगा, ठीक है, ध्यान रखना। Money is a necessary sin, यानी मनी एक श्राप है, ठीक है। Money is valuable but a bad invention, ये तीनों दिया हुआ है रॉबर्टसन ने। तो भैया आप सोच सकते हो कि नीचे तीन वाले बड़े इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखना, एग्जाम में पूछ सकता है, ठीक है, ओके। तो मनी का फीचर और मनी के Definitions तो यहाँ पे हो गए। अब मनी के Functions को हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है, Functions को पढ़ते हैं। अब दोस्तों मनी का फंक्शन क्या क्या है, ध्यान दो। पहला है प्राइमरी फंक्शन, दूसरा है सेकेंडरी फंक्शन, तीसरा है कंटीजेंट फंक्शन, यानी सिचुएशन के हिसाब से। तो जो जिसके अंदर है उसको उसी के अंदर रखना, नहीं तो कहानी खत्म हो जाएगी, आपके एग्जाम में पूछता है। पहला है प्राइमरी फंक्शन, तो मनी का प्राइमरी फंक्शन क्या है? Medium of exchange. मनी को किसी इस्तेमाल करते हैं? किसी भी सामान को एक्सचेंज करने के लिए। कोई भी सामान खरीदना होता है, खरीदना या बेचना होता है, किसकी मदद से खरीदते हो? पैसे की मदद से खरीदते हो ना। तो मनी का पहला काम क्या है? Medium of exchange. दूसरा काम क्या है मनी का? किसी भी सामान की वैल्यू को नापना। अब मान लो ये पेन कितने की है? 500 की है। ये मोबाइल कितने का है? 10,000 का। ये रिमोट कितने का है? 200 का। कहने का मतलब है मनी का काम क्या है? किसी भी वैल्यू को नापना। पहले सामान को खरीदने बेचने का काम आता है, दूसरा सामान की वैल्यू को नापने के काम आता है, जिसका दूसरा नाम है यूनिट ऑफ वैल्यू। एग्जाम में कभी-कभी ये भी दिया होता है, ठीक है, सेम नाम है, ठीक है, ओके। अब दोस्तों अदर अदर कंट्रीज के अंदर मनी का नाम दूसरा है, ठीक है। इंडिया के अंदर रुपीज है, ठीक है, ओके। इंग्लैंड के अंदर पाउंड है, ठीक है। यू, यूएसए के अंदर डॉलर्स है, ठीक है, ऐसे आप देख सकते हो। अब आता है सेकेंडरी फंक्शन। वो यह है मनी का सेकेंडरी फंक्शन है standard for deferred payment. Deferred payment का मतलब होता है फ्यूचर पेमेंट। मनी का यूज करते हैं फ्यूचर पेमेंट करने के लिए। क्या करने के लिए? फ्यूचर में पेमेंट करने के लिए, ठीक है। तो इसको बोलते हैं फ्यूचर पेमेंट। अगर मान लो मनी नहीं होता, मैंने किसी को बुलाया, अपने घर में काम करवाया और काम करवाया, कहा भैया फ्यूचर में आपको टमाटर हो गया दे देंगे। वो सोचा भैया ठीक है टमाटर हो गया दे देंगे।
एक महीने बाद आया टमाटर उगा ही नहीं, छोटा छोटा खराब हो गया, अब उसको हम पैसा क्या देंगे, मनी टमाटर कहाँ से देंगे, टमाटर उगा ही नहीं। लेकिन अगर मनी होता तो उसको हम मनी दे देते, क्योंकि आज भी मनी है, कल भी मनी है, जिंदगी भर मनी है, बट टमाटर सेम क्वालिटी का कहाँ से देंगे अगर मनी नहीं होता तो। तो यानी कि फ्यूचर में पेमेंट करने के मनी का यूज किया जाता है, ठीक है। एंड मनी जो होता है हमारी परचेजिंग पावर को स्टोर करके रखता है, यानी कि स्टोर ऑफ वैल्यू, यानी हमारी परचेजिंग पावर को हमारे हाथ में रखता है। आप सोचो मनी नहीं होता तो हमको टमाटर के बदले आलू को एक्सचेंज करना पड़ता, टमाटर कब तक रखते, आपका टमाटर खराब हो जाता, आलू खराब हो जाता। लेकिन अगर पैसा होता तो जितना काम होता उतना ही सामान खरीदते और आपके हाथ में आपकी परचेजिंग पावर होती और आपका सामान की बर्बादी भी नहीं होती। तो मनी के अंदर सामान को स्टोर करने की वैल्यू होती है, ठीक है। अब आता है कंटीजेंट फंक्शन। पहला काम क्या है, बेसिस ऑफ क्रेडिट। किसी को अगर उधार देना है तो उधार में दोगे क्या, पैसा ही दोगे। अगर आपको लोगों को इनकम देनी है, नेशनल इनकम बांटनी है, तो क्या दोगे, पैसा ही दोगे। Helps to equalise marginal utility and managerial productivities, यानी कि भैया जो हम लोग मार्जिनल यूटिलिटी पढ़ते हैं, किसमें पढ़ते हैं, कंज्यूमर इक्विलिब्रियम के अंदर। एंड मैनेजरियल प्रोडक्टिविटी, कोई भी सामान को प्रोड्यूस करते हैं तो वो सब कुछ मनी की मदद से ही होता है। फिर इंक्रीज प्रोडक्टिविटी ऑफ कैपिटल, अगर आपको अपने पैसे की वैल्यू बढ़ानी है, क्या बढ़ानी है, पैसे की वैल्यू, तो इसको आपको इन्वेस्ट करना होगा। इन्वेस्ट करोगे, बिजनेस करोगे तो प्रॉफिट होगा, इससे प्रॉफिट होगा तो बिजनेस पैसे की वैल्यू क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। Help to maintain repayment capacity, अगर आपको किसी को चुकाना है पैसा, किसी को कुछ देना है, उधार लिया है तो वापस क्या दोगे, पैसा ही दोगे ना, ठीक है। Money represent generalise purchasing power, money आपके खरीदने की औकात को दिखाती है, जितना पैसा होगा उतने आपके खरीदने की औकात होगी। And money gives liquidity to capital. देखो एक इंसान है ए, एक इंसान है बी, इसके पास में बहुत सारी प्रॉपर्टी है, पाँच करोड़ की प्रॉपर्टी है, ठीक है, P R O P E R T Y, ठीक है। एंड दोस्तों फिर यहाँ पे बी का क्या है, इसके पास में पाँच करोड़ कैश है, पाँच करोड़ कैश है। अब एक बात बताओ तो लिक्विडिटी किसके पास ज्यादा है, जिसके पास में कैश है, क्योंकि वो कैश पैसा तुरंत खर्च कर सकता है, पर इसके पास में प्रॉपर्टी है, इसको बेचना पड़ेगा, फिर पैसा आएगा तब लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट होगा। तो या, यानी कि मनी क्या करता है, आपको देता है लिक्विडिटी, जिससे आप तुरंत किसी चीज को करना चाहो तो कर सकते हो, ठीक है। अब दोस्तों आता है डिसएडवांटेज ऑफ मनी, क्या पढ़ने जाए हम लोग, डिसएडवांटेज ऑफ मनी पढ़ने जाए, ठीक है। अब दोस्तों डिसएडवांटेज का दूसरा नाम क्या है, एवरिस, यानी मनी की बुराइयां, मनी की कमियां, मनी की खामियां कह लो, ठीक है, ओके। पहला है इंस्टेबिलिटी, मनी की जो वैल्यू होती है वो स्टेबल नहीं होती है। एग्जाम्पल, सौ रुपये में आप दस साल पहले जितना सामान खरीद पाते थे, आज सौ रुपये में उतना सामान नहीं आता है। यानी मनी की जो वैल्यू होती है वो समय के हिसाब से घटती आती है, जिससे कि भैया क्या बोलते हैं, आपका सौ रुपये का जो वैल्यू वो घट जाती है। तो महंगाई जब बढ़ती है तो मनी की वैल्यू घटती है, ठीक है, इसको बोलते हैं instability. A great disadvantage of money is that value does not remain constant, इसकी वैल्यू कभी भी कांस्टेंट नहीं होती है, which create instability in the economy, जिसके कारण इकोनॉमी के अंदर इंस्टेबिलिटी आती है, ठीक है, ठहराव नहीं आता। Okay, too much of money reduces its value. अगर बहुत ज़्यादा मनी आ जाएगा, मान लो मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा जब मनी आ जाएगा, लोगों के पास में बहुत पैसा होगा, तो लोग मार्केट में जाएंगे, डिमांड करेंगे। जब डिमांड करेंगे तो भैया इतना सामान तो है नहीं कि सबको सामान बेचा जा सके, तो महंगाई आ जाएगी। जब मार्केट में बहुत पैसा आएगा, लोग डिमांड करेंगे, तो महंगाई आ जाएगी। तो ये एक बहुत बड़ा खतरा है इकोनॉमी के लिए। तो मनी की पहली कमी क्या है? इंस्टेबिलिटी। दूसरा इनक्वालिटी ऑफ इनकम। भैया हमारे देश के अंदर जो भी जिसकी भी इनकम हो, ये सबकी इनकम इक्वल तो है नहीं, किसी को कम और किसी को ज़्यादा मिलती है। तो मनी की ये भी कमी है कि income inequality, money though its excessive use and in face नहीं इफेक्ट। मनी का इफेक्ट क्या होता है कि महंगाई आ जाती है। ज़्यादा मनी होगा तो क्या आ जाएगी? महंगाई आ जाएगी। क्यों आएगी? क्योंकि ज़्यादा लोगों के पास पैसा होगा, ज़्यादा लोग डिमांड करेंगे, ज़्यादा डिमांड करेंगे तो इतना रिसोर्सेज इकोनॉमी में नहीं है कि सबकी डिमांड को पूरा किया जा सके। मान लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पे कि लोगों के पास में पैसा आ गया, ठीक है, अब बहुत लोगों के पास पैसा आ गया, लोग काय करने चले गए। अब इतनी काय तो बनी नहीं है ना, जब काय करने जाएंगे तो कम काय की कंपनी वाले काय का दाम बढ़ा देंगे, क्योंकि वो सबको काय नहीं बेच सकते हैं, तो काय का दाम बढ़ा देंगे तो केवल वही खरीद पाएंगे जिनके पास में ज़्यादा पैसा होगा, ठीक है। ये हो गया इनक्वालिटी ऑफ इनकम भी हो गया, ठीक है। अब ग्रोथ ऑफ मोनोपोली, मोनोपोली का मतलब होता है एकाधिकार। जब किसी के पास में ज़्यादा पैसा होता है ना तो उसके पास में एकाधिकार होता है। एग्जाम्पल रिलायंस कंपनी जियो का सिम लॉन्च की, अब मैक्सिमम लोग जियो यूज़ करते हैं, तो अगर रिलायंस कंपनी दाम घटाए चाहे बढ़ाए, सबको रिचार्ज करना ही पड़ेगा, कोई कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि उसके पास में बहुत पैसा है, बहुत इसके पास में एकाधिकार है। तो जिसके पास में ज़्यादा पैसा होता है उसके पास में मोनोपोली आ जाती है, ठीक है। तो the use of money leads to concentration of wealth, यानी अगर आप मनी का ज़्यादा इस्तेमाल करोगे तो आपके पास में पावर बहुत ज़्यादा आ जाएगी। अगर पावर कुछ लोगों के हाथ में आएगी तो वो लोग भैया मोनोपोली क्रिएट कर देंगे, आपका बहुत ज़्यादा शोषण करेंगे, ठीक है, सोशल डिस्क्रिमिनेशन करेंगे। तो ये बहुत बड़ी दिक्कत है कि मनी के कारण मोनोपोली आ जाती है लोगों के पास में। मानिए हम ही खूब पैसा कमाइए, बहुत पैसा कमाइए, तो भैया जब पैसा ज़्यादा कमाएंगे तो मेरे पास में पावर आ जाएगी, जब पावर आएगी तो हम भैया मोनोपोली बना देंगे किसी चीज़ का, एंड फिर उसमें हम ज़्यादा चार्ज करेंगे, तो ऐसा होता है, ठीक है। फिर दोस्तों ओवर कैपिटलाइजेशन, अब देखो ओवर कैपिटलाइजेशन का मतलब क्या होता है, सुनो बात को। Easy borrowing and lending facility made possible through money. आप आसानी से क्या बोलते हो, उधार ले सकते हो, उधार दे भी सकते हो, ठीक है, मनी की मदद से। May lead to certain industry to use more capital. देखो आज के टाइम पे इतना ज्यादा लोगों को पैसा मिलने लगा है ना कि लोग झुट्टे का पैसा उठा के रख लेते हैं, और आप पैसा उठा के रख लोगे उसका अच्छे से यूज नहीं करोगे, तो यानी आप अगर मान लो आपने एक लाख उठाया तो आपको महीने का कम से कम दस हजार बीस हजार उस पर कमाना था, बट आप कमाए हो केवल पाँच हजार महीने का, यानी आपको एक लाख अगर आपने उठाया तो नॉर्मली आप बीस हजार उस पर कमा सकते थे, बट आप कमाए हो केवल पाँच हजार, यानी कि आपने मनी का ओवर कैपिटलाइज कर दिया, जो उसकी वैल्यू थी उतना आप यूज ही नहीं कर रहे हो, तो इसके कारण मनी का भैया वैल्यू क्या हो, ये वेस्ट हो रही है, इसी को बोलते हैं ओवर कैपिटलाइजेशन, ठीक है। यानी इंडस्ट्री जब जितना आपको पैसे की जरूरत है, जब आप उससे ज्यादा यूज करते हो तो एक सिचुएशन बनती है जिसको कहते हैं ओवर कैपिटलाइजेशन, जो कि सही नहीं होती है। ये हो गया। फिर मिसयूज ऑफ कैपिटल, बहुत लोग कैपिटल का मिसयूज करते हैं, ठीक है। अदर कुछ लोग भैया जानबूझ के महंगाई लेके आते हैं, ठीक है, तो ये भी दिक्कत है। फिर होर्डिंग, होर्डिंग का मतलब होता है किसी भी चीज़ का भंडारा कर लेना। मान लो कि हम दाल बेचते हैं, हमने क्या किया, दाल बेचते थे और दाल मेरे पास में आई, हम किसान थे, हमने दाल बेचना ही बंद कर दिया कुछ दिन के लिए, और हमने पूरा दाल स्टोर करके रख लिया। जब मार्केट में दाल जाएगी ही नहीं तो दाल का दाम महंगा हो जाएगा, जब महंगा हो जाएगा तब हम बेचना स्टार्ट करेंगे। इसको बोलते हैं होर्डिंग करना। तो होर्डिंग करने से क्या होता है, इकोनॉमी के अंदर डिस्टर्बेंस आता है। और ये सब होता क्यों है, मेन मुद्दा क्या है, पैसे के लिए। तो होर्डिंग करते हैं पैसे के लिए तो दिक्कत आती है, ठीक है। फिर ब्लैक मनी, भैया ब्लैक मनी का मतलब क्या होता है, काला पैसा, जिसका रंग काला होता है, भैया ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है। अब दोस्तों ब्लैक मनी का मतलब वो पैसा जिसके ऊपर टैक्स नहीं पे किया गया हो, पैसा कमाया कैसे भी, किसी को गोली मार के कमाया गया हो, डजेंट मैटर, जिस पैसे के ऊपर टैक्स नहीं पे किया गया है उसको कहा जाता है ब्लैक मनी, ठीक है, ओके। ये मत समझो कि आपके पास में ब्लैक मनी है तो आपको सरकार गोली मार देगी, कुछ नहीं कहेगी, वो आएगी कहेगी बेटा कोई बात नहीं, ब्लैक मनी है, कैसे कमाए, कैसे भी कमाए हो, मतलब नहीं हमको, हमको उसके ऊपर टैक्स दे दो बस, और सरकार को कुछ नहीं चाहिए, बस टैक्स दे दो बस, ठीक है। तो money due to storability characteristics the cause of evil of black money it provide, यानी कि जिस मनी के ऊपर टैक्स नहीं पे किया गया है उसको ब्लैक मनी कहा जाता है, ठीक है। और ब्लैक मनी से होता क्या है, जिसके ऊपर टैक्स नहीं पे किया गया है उस मनी से गैर कानूनी काम होते हैं, ठीक है। भैया आतंकवादी को फंडिंग किया होता है, अदर कंट्रीज को दिया जाता है, तो ब्लैक मनी से गलत काम ज्यादा होते हैं, ठीक है, ये भी एक रीजन है। फिर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, हमारे देश में जो सरकार है वो अस्थिर हो जाती है, इंस्टेबल हो जाती है। क्यों? क्योंकि दोस्तों जब ब्लैक मनी होगा तो पॉलिटिकल पार्टीज को डोनेशन दिया जाएगा, वो जीतेंगी हारेंगी, तो सरकार को गिराने और उठाने में काम होता है पैसे का। Money is the most powerful, powerful thing which is use for the political disturbance in your country, in our country also, ठीक है। फिर मोराल एंड सोशल एवरी, माने कि नैतिक और सामाजिक, अ, बुराई है मनी। भैया जो भी कांड होता है, गलत काम होता है, वो क्यों होता है? Money is the most important reason. और भी रीजंस हैं बट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है, मनी के कारण ही लोग नैतिक और सामाजिक गलतियां करती हैं, that is also a limitations and बुराई ऑफ मनी, ठीक है। तो ये था आपका। तो यानी आपको बस नाम देखना ऊपर से, अंदर ज्ञान नहीं बटोरना है अंदर आपको, ये सब मनी की बुराइयां हैं, ठीक है। तो एविल्स ऑफ मनी भी हो गया दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे टॉपिक होता है अपना खत्म। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग पढ़ेंगे classification of money, short notes. ये शॉर्ट नोट बहुत आसान है, मैंने बनाया जिससे आप आसानी से चीजों को याद कर सको, ठीक है। होप कि आपको समझ में आ गया और वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, एंड हाँ हाँ अगर आप लोग हम लोग के कोर्सेज को ज्वाइन करना चाहते हो जहाँ पे आपको पूरी किताब आपके घर तक डिलीवर की जाएगी, तो वेट मत करो, कोर्सेज को ज्वाइन करो, ठीक है। अभी आपको आराम से कोर्स ज्वाइन करके पूरा कोर्स कंप्लीट कर सकते हो। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि आपको एक एक चीज को कितना डिटेल में बताया जाएगा। ये हम लोग के डेमो वीडियोस की तरह काम करेगा आपके लिए, ठीक है। इसको देखोगे आपको आइडिया लग जाएगा कि हम लोग कैसा पढ़ाते हैं। फिर इसको देख के आप लोग हम लोग के कोर्सेज को परचेज कर सकते हो। कोर्सेज को परचेज करने के लिए College Nation ऐप को डाउनलोड कीजिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। किसी बुक का कंटेंट का, वीडियो का डेमो देखने के लिए हमारे नंबर पे Contact कीजिए। कोई भी डाउट है, कोई भी दिक्कत है तो कॉल मैसेज कर सकते हैं। एंड अगर आपका सपना है इंडिया के टॉप यूनिवर्सिटी से एमकॉम करने का, तो ये आपके लिए बहुत ही सुनहरा मौका है। मिलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट में। Thank you so much.